Welcome to Anju's cooking classes. आज हम dry fruit roll बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक कप नारियल का बुरादा लिया है, आधा कप मिल्क पाउडर और one fourth cup condense milk. Dry fruit में काजू, बादाम, किशमिश, अखरोट और मैंने क्रैनबेरी ली है, आप अपनी पसंद से भी ले सकते हो। अब एक बाउल लेंगे और उसमें हम नारियल का बुरादा, मिल्क पाउडर और कंडेंस मिल्क डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर हमें और लगेगा तो हम बाद में और ऐड कर लेंगे। अच्छे से हमें इसका एक डो बनाना है तो बहुत अच्छे से हमें इसकी मिक्सिंग करनी है। बहुत ज़्यादा हमें इसको नहीं गूंदना है, बहुत आराम से हमें करना है। अब थोड़ा सा कंडेंस मिल्क ये कम रह गया था तो मैंने थोड़ा सा और इसमें ऐड किया है। और ये देखिए बहुत अच्छा यहाँ पर एक डो लग गया है। इसको हम साइड में रख देंगे और एक मिक्सी का जार लेंगे, जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए थे वो हम इसमें डाल देंगे। मैंने यहाँ पर दोनों तरीके की किशमिश का भी यूज़ किया है। अब एक चम्मच कंडेंस मिल्क लेंगे और हम इस ड्राई फ्रूट्स के अंदर ऐड कर देंगे ताकि ये सारे आपस में बाइंड हो जाएं। अब ये बिल्कुल तैयार है, इनको हम साइड में रख लेंगे और एक बटर पेपर लेंगे और उसके ऊपर जो हमने डो लगाया था वो रख लेंगे और इसको अभी हमें बेलना है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो मैंने ये जो हम जिसमें खाना बच्चों को पैक करते हैं वही लिया है, वो भी आप ले सकते हो। अब ये बिल गया। अब इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स रखे थे वो इसमें डाल देंगे और इनको अच्छे से फैला देंगे। और अब हमें इसका एक बहुत ही टाइट रोल करना है। रोल आपको बहुत अच्छे से और टाइट करना है, नहीं तो हमारे जो dry fruit roll है वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। जितना आप टाइट रखोगे रोल आपका उतना ही अच्छा बनेगा। अब इसको हम हाथों से इस तरीके से कर देंगे और जो साइड में ये अनइवन है इसको हम निकाल देंगे और इसको वापस से हम हाथों से रोल कर लेंगे ताकि इसकी एक अच्छी सी शेप आ जाए। और जो हमने ये कटिंग साइड की रखी है उसको भी हम छोटे पीस में काट कर इसके भी हम गोले बना लेंगे। और ये आप इस तरीके से भी बना के खा सकते हो या फिर आप जैसे मैं रोल बनाऊंगी उस तरीके से भी आप इसको कर सकते हो। अब हम ये फॉइल पेपर लेंगे और इसके अंदर हम इसको रोल कर देंगे। बहुत अच्छे से टाइट रोल करना है और इसको अब हम एक से दो घंटे के लिए फ्रिज में या फ्रीज़र में रख देंगे, जिससे कि अच्छे से ये अपनी शेप ले ले। अब दो घंटे हो गए हैं और मैंने इस dry fruit roll को बाहर निकाल लिया। इसको हम चाकू से काट लेंगे। आप छोटे बड़े जिस भी साइज़ में काटना चाहो आप काट सकते हो। मैं थोड़ा छोटा ही काट रही हूँ, बहुत ज़्यादा मोटे पीस में नहीं कर रही हूँ। तो आप इस रेसिपी को बनाइए, ट्राई कीजिए, बहुत ही जल्दी बनेगी और आप इसको किसी को गिफ्ट भी कर सकते हो बनाकर। सबसे अच्छी बात है कि हमने इसको बिना गैस जलाए बनाया है।
अब ये देखिए हो गया है और सारी हमारी जो dry fruit roll हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। आप इसको किसी भी बॉक्स में भरकर गिफ्ट भी कर सकते हो और ये बचे हुए के मैंने इसके तरीके से गोले बना लिए हैं। अब मेरे पास इस तरीके का एक बॉक्स है, आप मिठाई का या कोई भी बॉक्स ले सकते हो और उसमें हम इसको अरेंज कर देंगे और पैक कर देंगे। आप कोई भी बॉक्स ले सकते हो। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा और Anju's Cooking Classes के फेसबुक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।